Hello everyone, Get My University team की तरफ से आज मैं आपके लिए लेकर के आया हूँ MADHYA PRADESH NEET UG 2020 से रिलेटेड एक महत्वपूर्ण वीडियो, जहाँ पे मैं आपके साथ में eligibility, cut off, seat matrix और Counselling Process डिस्कस करूँगा। MADHYA PRADESH की स्टेट Counselling Process में 85% गवर्नमेंट की सीटें और 100% प्राइवेट मेडिकल और डेंटल की सीटें होती हैं। कंपटीशन का लेवल लो देखा गया था, लगभग 3 बच्चे कम्पीट कर रहे थे एक सीट के लिए। 11,511 बच्चों ने अप्लाई किया था 1426 गवर्नमेंट और 1150 प्राइवेट सीटों के लिए। डॉक्यूमेंट आपको आपके रिपोर्टिंग के टाइम पे वेरीफाई कराना है। टोटल 20 मेडिकल कॉलेज हैं, जिनमें 13 गवर्नमेंट की और 7 प्राइवेट मेडिकल कॉलेज हैं। 4 राउंड्स हैं, राउंड 1, राउंड 2, मॉपअप और स्ट्रे, जिनमें राउंड 1, राउंड 2, मॉपअप ऑनलाइन कंडक्ट कराया जाता है, स्ट्रे राउंड ऑफलाइन कंडक्ट कराया जाता है। सिक्योरिटी डिपॉजिट आपको राउंड 1 एंड राउंड 2 में देने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप अगर मॉपअप में अप्लाई करना चाह रहे हैं तो आपको 2 लाख रुपए का सिक्योरिटी डिपॉजिट देना है। अगर आप एनआरआई कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपको 10 लाख रुपए का सिक्योरिटी डिपॉजिट देना है। हमारी कंपनी Get My University, जो कि इंडिया की leading ISO 9001 2015 certified education consultancy firm है, हमने पिछले कई सालों से सक्सेसफुली काउंसलिंग और एडमिशन गाइडेंस प्रोवाइड किया है इंडियन अब्रॉड के मेडिकल प्रोग्राम में। MP स्टेट की eligibility इस तरीके से है, अगर आप MADHYA PRADESH डोमिसाइल कैंडिडेट हैं तो आप स्टेट गवर्नमेंट, प्राइवेट और डेंटल के कॉलेजेस की सीटों के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप अदर स्टेट से बिलोंग कर रहे हैं तो आप सिर्फ प्राइवेट मेडिकल और डेंटल कॉलेज में अप्लाई कर सकते हैं। 2019 के Counselling Process में MADHYA PRADESH ने सिर्फ मॉपअप राउंड में अदर स्टेट के बच्चों को अलाउ किया था अप्लाई करने के लिए। मिनिमम 17 ईयर्स और मैक्सिमम 25 ईयर्स का एज लिमिट रखा गया। आपको नीट क्वालिफाई करना है, 50 परसेंटाइल आपके होने चाहिए अगर आप जनरल से बिलोंग कर रहे हैं, 40 परसेंटाइल अगर ओबीसी, एससी और एसटी से हैं। सीट मैट्रिक्स इस तरीके से है, 3070 MBBS सीटें हैं, जिनमें 1920 गवर्नमेंट की सीटें हैं और 1150 प्राइवेट की सीटें हैं। 1920 गवर्नमेंट की सीटों में से स्टेट कोटा के लिए 1426 सीटें हैं और ऑल इंडिया कोटा के थ्रू जो 15% हैं उनमें दो सौ उन्यासी सीटें हैं जो एमसीसी द्वारा फिल की जाती है। स्टेट कोटा में जो 1426 सीटें हैं उनमें से कुछ सीटों को रिजर्व किया गया है पीडब्ल्यूडी के लिए, जैसे 80 सीटें, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया पूल कोटा के लिए 29 सीटें, सैनिक और फ्रीडम फाइटर के लिए टोटल 48 प्लस 48 96 सीटों को रखा गया है। Government Colleges में रिजर्वेशन इस तरीके से है, अगर आप ओपन कैटेगरी या फिर अनरिजर्व्ड या जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो 571 सीटें हैं, ओबीसी के लिए 199, एससी के लिए 228, एसटी के लिए 285, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए 143, डिफेंस के लिए 48 सीटें हैं, फ्रीडम फाइटर के लिए 48, पीडब्ल्यूडी के लिए 80, पूल्ड कोटा के लिए 29 सीटें हैं। प्राइवेट मेडिकल कॉलेज में डिस्ट्रीब्यूशन इस तरीके से है सीट की, अनरिजर्व कैटेगरी के लिए 488 सीटें हैं, ओबीसी के लिए 138, एससी के लिए 154, एसटी के लिए एक सौ चौरानवे सीटें, पीडब्ल्यूडी के लिए 47 सीटें हैं।
Counselling process इस तरीके से है। सबसे पहले आपको अप्लाई करना है online W W W dot D M E dot M P online dot G O V dot in के साइट पे जा करके, फिर आपकी मेरिट लिस्ट जारी की जाएगी, आपको चॉइस फिलिंग करना है, आपकी रिजल्ट को पब्लिश किया जाएगा। अगर आपको सीट अलॉट होता है तो आप कॉलेज में जा करके अपने डॉक्यूमेंट वेरीफाई करा करके रिपोर्ट करिए। साथ ही में अगर आप चाहते हैं अपग्रेडेशन के लिए तो आप सेकेंड राउंड में रीअपियर हो सकते हैं। अगर आपको सीट अलॉट नहीं हुई है तो आप सेकेंड राउंड में रीअपियर हो सकते हैं। Cutoff analysis इस तरीके से है। ऑल इंडिया कोटा जो गवर्नमेंट की सीटें हैं जो एमसीसी द्वारा फिल की गई थी, उनका जो कट ऑफ गया था जनरल कैटेगरी के लिए नौ हज़ार नौ सौ चौरासी का। वहीं स्टेट कोटा के थ्रू गवर्नमेंट की सीटों पे जो कट ऑफ गया था वो बत्तीस हज़ार नौ सौ चौवालीस का गया था। तो आप देख सकते हैं काफ़ी बड़ा गैप यहाँ आपको देखने को मिलेगा। इस वजह से भी क्योंकि स्टेट कोटा में ज़्यादा नंबर ऑफ सीटें होती है तो इस वजह से कट ऑफ काफ़ी लो जाता है। प्राइवेट में जो कट ऑफ गई थी वो अड़सठ हज़ार दो सौ उनचालीस की गई थी जनरल कैटेगरी के लिए। ये पांच टॉप गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज हैं MADHYA PRADESH में जिनको हमने कट ऑफ के बेसिस पे यहाँ पे रैंक किया है, जिनमें सबसे नंबर वन पे Mahatma Gandhi memorial medical college है, जिनमें जनरल कैटेगरी के लिए छः हज़ार चार सौ तीन का कट ऑफ गया था। गांधी मेडिकल कॉलेज के लिए जनरल कैटेगरी के लिए नौ हज़ार पाँच सौ उनचालीस का कट ऑफ गया था। नेताजी सुभाष चंद्र बोस मेडिकल कॉलेज के लिए बारह हज़ार सात सौ इकसठ का कट ऑफ गया था जनरल कैटेगरी के लिए। गजराजा मेडिकल कॉलेज में पंद्रह हज़ार तीस का कट ऑफ गया था। श्याम शाह मेडिकल कॉलेज में उन्नीस हज़ार छः सौ इकहत्तर का कट ऑफ गया था जनरल कैटेगरी के लिए। Private cut off private medical colleges की कट ऑफ एनालिसिस इस तरीके से है। Shri Aurobindo institute of medical science की कट ऑफ उनचालीस हज़ार नौ सौ नब्बे की गई थी जनरल कैटेगरी के लिए। आर डी गार्डी मेडिकल कॉलेज के लिए जनरल कैटेगरी के लिए चालीस हज़ार आठ सौ सड़सठ का कट ऑफ गया था। चिरायु मेडिकल कॉलेज का कट ऑफ चौवालीस हज़ार पाँच सौ छब्बीस गया था जनरल कैटेगरी के लिए। People's college of medical science की कट ऑफ छियालीस हज़ार तीन सौ इकतालीस गई थी जनरल कैटेगरी के लिए। एल एन मेडिकल कॉलेज की कट ऑफ तिरपन हज़ार तीन सौ संतानवे गई थी जनरल कैटेगरी के लिए। फीस स्ट्रक्चर गवर्नमेंट के लिए पैंसठ हज़ार मिनिमम और एक लाख सत्रह हज़ार आठ सौ पचास मैक्सिमम का रखा गया है। प्राइवेट में साढ़े छः लाख मिनिमम और नौ लाख पैंसठ हज़ार एक सौ बीस मैक्सिमम है। ये कुछ हमारी ऑब्जर्वेशन है गेट My University टीम की तरफ से, आप इसे ध्यान से देखिए। अगर आप स्टेट काउंसलिंग को प्रायोरिटाइज करके चलते हैं तो गवर्नमेंट सीट लेना काफ़ी आसान होगा ऑल इंडिया कोटा के कंपैरिजन में। सीट लिविंग बॉन्ड, ये एक ऐसा बॉन्ड है जो कि आपको साइन करना है at the time of admission. आप जिस भी कॉलेज में आप सेलेक्ट होते हैं, आपको जहाँ भी अलॉटमेंट मिलती है, तो आपको ये बॉन्ड साइन कराया जाएगा कि इफ़ इन केस अगर आप शेड्यूल टाइम के बाद में सीट को सरेंडर या कैंसिल करते हैं तो आपको पूरे साढ़े चार साल की फ़ीस पे करनी होगी। तो ध्यान से आप MP के कॉलेजेस को ऑप्ट करिए। सरेंडर अगर करना है तो आप वेल विद इन द टाइम इसे सरेंडर करिए। कट ऑफ ट्रेंड इस तरीके से था। राउंड वन की कट ऑफ लो गई थी राउंड टू के कंपैरिजन में। आइए एक एग्जांपल से समझते हैं। Amaltas institute of medical science की कट ऑफ पहले राउंड में इकहत्तर हज़ार आठ सौ बाईस की गई थी जनरल कैटेगरी के लिए। वही ये कट ऑफ बढ़ करके अड़सठ हज़ार दो सौ उनचालीस चली गई थी राउंड टू में।
एप्लीकेशन सिर्फ round one and mop up round में ओपन किया जाता है, राउंड टू में कोई भी फ्रेश रजिस्ट्रेशन अलाउ नहीं किया जाता है MADHYA PRADESH में। सेफ स्कोर रेंज 490 से 500 के बीच में अगर आपको स्कोर आ रहा है तो आप प्राइवेट मेडिकल कॉलेज के लिए इसे सेफ स्कोर मान सकते हैं। हमारा एडवाइस है खास करके उन बच्चों से जो अदर स्टेट से बिलोंग करते हैं, जो नॉन डोमिसाइल हैं MP के। हमने देखा था 2019 के Counselling Process में 3061 बच्चों ने अप्लाई किया था मॉपअप राउंड में, जिनमें किसी भी बच्चे को MBBS सीट जनरल कैटेगरी में नहीं अलॉट हुई थी। दो सीटें अलॉट भी हुई थी तो वो एनआरआई कैटेगरी में अलॉट हुई थी। तो काफ़ी रिस्की होता है अगर आप MP को प्रायोरिटाइज करके चल रहे हैं। तो ध्यान से यहाँ की काउंसलिंग को अटेंड करिए, ज़रूर आप सीट मैट्रिक्स को चेक करते रहिए और कॉशियसली आप अटेंड करिए काउंसलिंग को। ये हमारा टूल है MBBS बडी 2020, जिसे हमने लॉन्च किया है आपके बेनिफिट के लिए और आपको बहुत ही हेल्प करेगा आपके डिसीजन मेकिंग में। इसे ज़रूर सब्सक्राइब करिए। ये हमारा डैशबोर्ड है जिसे आप लॉगिन करके पर्सनलाइज डैशबोर्ड आप एक्सेस कर सकते हैं। आप कहाँ पे स्टैंड कर रहे हैं अपने परफॉर्मेंस के हिसाब से, अपने रैंक या स्कोर को आप डालिए और जो भी इनपुट वैल्यूज़ है आप यहाँ पे डाल करके और इसे चेंज करके आप चेक करेंगे तो आपको पता चलेगा कि आपको किस तरह के कॉलेजेस अलॉट हो सकते हैं, नहीं हो सकते हैं। और आप अपने परफॉर्मेंस को स्लाइटली ट्विक करके बढ़ा और घटा के देख सकते हैं कि किस तरह के ऑप्शंस आपको मिल रहे हैं। तो ये काफ़ी यूज़फुल होगा आपके डिसीजन मेकिंग है, जो कि आप टाइम से पहले कर लेंगे, क्योंकि 2020 के Counselling Process में इस बार बहुत कम टाइम मिलने वाला है, क्योंकि ऑलरेडी एग्ज़ाम काफ़ी डिले से होने वाला है। तो बहुत कम टाइम में आपको इंपॉर्टेंट डिसीजंस लेने हैं, तो ज़रूर इसे एक्सेस करिए। हमारे इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। होपफुली हमने आपके सारे क्वेरीज और डाउट्स को क्लियर किए होंगे। अगर MADHYA PRADESH काउंसलिंग से रिलेटेड कोई भी क्वेरी आपकी रह गई हो तो हमारी टीम को आप ज़रूर कनेक्ट करिए। हमारे इस वीडियो को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए। बहुत बहुत धन्यवाद।